कि देश हमेशा याद है कि विगत कुछ वर्सों में लक्सलियों के खिलाब लड़ाई नेना एक मोड पर पहुंची है और इस दुर्भाग्यपुर्ण गटना ने इसको और आगे बढ़ाने का काम किया है हम दो मकाम और आगे बढ़े हैं आज 36 गड़ सासन के मुख्यमंत्री बगेल जी के साथ सभी फोर्स के अफसरों के साथ अभी रिवी मिटिंग भी की और रिवी मिटिंग के अंदर ये लड़ाई की गती किसी भी तरह से कम नहों ये सुजाव अफसरों की और से ही आए जो बताता है कि हमारे जवानों का मॉरल अभी भी इंटेक्ट है और आगे बढ़े हैं पर मैं देश को विश्वास दिलाना चाहता हूं कि लड़ाई रुकेगी नहीं और घती के साथ आगे बढ़ेगी और इसको हम अंजाम तक ले ज जी थे विगत 5-6 सालों के अंदर 36 गड़ के अंदर जितने भी कैम्प अंदर तक ले जाने थे उसमें काफी बड़ी मात्रा में हमें सफलता मिली है 36 गड़ साशन और भारत सरकार ने मिलकर अंदर जाने की गटी को बढ़ाया है और उसी ही जुल्ला हट में इस प्रकार के गटनाय सामने आती है विकास के मूर्चे पर भी धेर सारे काम हुए है कोरोना के कारण थोड़ी गटी विगत एक साल में मन्द हुई है मगर मैं मानता हूँ कि जितने भी सुझाव ट्राइबल जनप्रतिवियों की वर से मुख्यमंत्री 36 गड़ की वर से 36 गड़ के सांसदों की वर से मिले हैं वो सभी पर कारवाही चालू है तो ट्राइबल एरिया के अंदर एक और विकास की काम को तेज करना और हत्यारी ग्रूपों के खिलाप लड़ाई को तीव्रतक के साथ आगे बढ़ाना और उसको अंजाम तक ले दोनों मुर्चों पर दोनों सरकारे मिलकर मकमता के साथ लड़ रही है देश के प्रदानमंत्री मोदी जी ने ये पूरी लड़ाई को लोजिकल एंड तक ले जाने के लिए भारत सरकार की प्राइडी पहले से ही तैकी हूँ मैं आज 36 कड़ और भारत की जनता को विश्वास दिलाना चाहता हूं कि ये जो गटना हुई है इसके बाद ये लड़ाई और तिव्र करेंगे और ये लड़ाई को हम निश्चित रूप से विजय में परिवर्थित करेंगे जो जवान सहीद हुए हैं उनके परिजनों को भी मैं ये बात कहना चाहता हूं कि आपके भाई ने आपके पती ने आपके बेटे ने जो देश के लिए सरोच बलिदान दिया है उसको देश कभी भूला नहीं से मैं भारत सरकार की वर से आपको इतना ही कहना चाहता हूं कि संकट की दुख की इस गड़ी में पुरा देश आपके साथ खड़ा है और आपके परिजनों का जो वलिदान है वो व्यर्थ नहीं जाएगा इन्होंने जिस उदेश के लिए अपना सरोच बलिदान दिया है वो उदेश को हम जरूर सीद्ध करेंगों फिर से एक बार मैं सहीद हुए हुए जवानों को स्रद्धान जली देना चाहता हूं और उनका सरोच बलिदान जो है वो व्यर्थ नहीं जाएगा कि इसके लिए मैं देश को विश्वास्ती लाएगा